रेक डिशाइन करने के लिए मैंने simple खुड़ते की cutting कर ली है और इस पर जो मैं neck बनाऊंगे वो भी simple round neck है इसकी जो width है वो मैंने 2 and half inch ली है और जो length है वो मैंने 5 inch ली है ऊपर से मैंने half inch e-light के लिए छोड़ा है उड़ते को open करते हुए हम इस mark को अब इस side भी ले लेते हैं mark को मैंने अच्छे से dark कर दिया है और ये mark मैंने सीधी side लगाया है mark को dark करने के बाद मैंने ये shape cut की है इसे मैंने shirt टी-shirt पैक करते समय जो cardboard अंदर लगाया जाता है उससे मैंने cut किया है इसकी आप width देख सकते हो एक इंच से थोड़ी सी ज़्यादा है इसे हम center से लगाना शुरू करेंगे ये neck का center है center से लगाने से दोनों side एक जैसा design आएगा इसे हम थोड़ा set करके रखेंगे और किसी भी pen pencil जिससे ये mark dark नज़र आए उससे लगाएंगे मैंने ये sketch pen लिया है जिससे ये मैंने यहाँ पर mark लगाया है इसके बाद यहाँ से हमने ये shape cut की थी वहीं पर हम ये half circle draw करेंगे इससे हम इस design के उपर set करेंगे और जितनी ये वीत है यहाँ से हम उतना छोड़ते हुए mark लगाएंगे यहाँ से अंदर के side हम थोड़ी गहरी shape देंगे अब जो हम यहाँ पर mark लगाएंगे उससे आप ऐसे shape cut करके भी लगा सकते हो और इंची टेप से यहाँ से नाप कर भी लगा सकते हो सेंटर से यह shape थोड़ी कम उठी हुई लग रही थी तो मैंने इसे थोड़ा सा और उबहार दे दिया है design complete करने के बाद अब नीची की side हम fusing paper paste करेंगे उसी से ही हम इस fabric को round shape में गुमा पाएंगे जितना भी fusing paper extra रहेगा उसे हम embroidery के बाद remove भी कर सकते हैं इस design को आप इसी तरीके से और भी आगे बढ़ा सकते हो तो अभी हम embroidery करना शुरू करते हैं embroidery के लिए मैं ये silk का golden thread यूज़ कर रही हूँ ये shaded thread है इसमें blue color भी नजर आ रहा है और नीचे की side मैंने golden color का thread यूज़ किया है cotton का यहां से हम c pattern select करेंगे jig jack pattern तो यहां भी मैं c select कर लेती हैं length को हम zero से थोड़ा सा आगे set करेंगे इसको हम बिल्कुल zero पे नहीं लाएंगे इससे जो machine है वो एक ही जगा रुखी रहेगी और जो width है उसको full रखेंगे इसे हम five पे set करेंगे करेंण जर गार कर जब बत Alrighty। करेंजा जए टुब खब एंजाँ करेंजादी टुबस्टब करेंग करेंजादी यह रहलादी करेंजादी ऑलादी बटनी सही टिक्वेसी दोश्टारा जब कि कर द triangular भाशा सकता ही वह भाउल खालत्त है खालत्त लापर छल करें खालतीologists भालतनी से पहान पयक message करें नहां खालता है अच्छाइब को हम शेप के अकॉर्डिंग गोल गुमाते जाएंगे तो बहुत ही एजी ये डिजाइन बनके तैयार हो जाएगा और इसे बनाने में भी आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा ये डार्क कलर का गोल्डन शेडर्ड थ्रेड है जिसके कारण बीच बीच में ब्लू, डार्क ब्लू और रेड कलर की शेडिंग आई है जो बहुत प्यारी लग रही है इसी तरीके से हम गुमाते हुए जिए पूरा डिजाइन कंप्लीट करेंगे इसमें हमने एक ही बार मशीन की सेटिंग की है, बार बार हमें सेटिंग चेंज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी एक ही सेटिंग में पूरा ये डिजाइन कंप्लीट हो जाएगा जाया उजाइन का प्लीट में एक ही ड्रड़ेगي नहीं बार जाएपााक司 जास के पूरा ये प्हाईछ, ऑलाओ, वही है। दिजाइन मुझे थोड़ा कम ब्रॉड लग रहा था तो इस दिजाइन को मैंने थोड़ा और बढा लिया है तो पूरी डिजाइन को मैंने कम्प्लीट कर लिया है इसको आप मिरर, स्टॉन और जो भी आपके पास अवेलेबल है उससे डेगोरेट कर सकते हो मेरे पास ये गोल्डन कलर के स्टॉन रखे थे तो मैंने इन्हें दो तीन तरीके से नेक पे सेट करके देखा और डिजाइन बना के देखा तो ये डिजाइन मिर को सबसे सही लगा तो अब ही मैं ये सबी स्टॉन हढ़ा के इन्हें गलू के साथ लगाओंगी आप किसी भी डिजाइन में ये स्टॉन लगा सकते हो और नेक को और हैवी लुक दे सकते हो झाल झाल पूरा कुटा मैंने कंपलीट कर लिया है इसके साथ मैंने अमरेलड पलाजो स्टीच किया है और धिसके बॉटम पे मैने एमरडरी से मैच करते हुई गोल्डन क्लर की लैस लगाई है इस ड्रेस का जो कलर है बहुत ही प्यारा कलर है मोर पंख्या कलर पर इस कैमरे में ये बिलकुल ही डल नज़रा रहा है रेल में ये color बहुत ही bright है पर अभी ये बिलकुल ही अलग नज़रा रहा है इस dress के साथ multi color में दुपटा है जो dress को और भी सुन्दर बनाता है